हेलो फ्रेंड्स, आज से हम लोग आपके लिए मैथ की speed booster सीरीज़ को स्टार्ट करने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोग मैथ्स में बहुत अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, मेंस के पेपर में 190 180 के अबव स्कोर करना चाहते हैं, तो ये सीरीज़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो प्लीज़ आप इसके एक भी लेक्चर को मिस मत कीजिएगा। इसमें मैं उन क्वेश्चंस को डील करने वाला हूँ जो ssc में फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा बार पूछे जाते हैं और जो कि बहुत टाइम भी आपका लेते हैं। कई बार जो कि क्वेश्चंस की तीन से पाँच मिनट लेते हैं, मैं उनको जितना हो सकेगा उतना शॉर्ट में सॉल्व करने की आपको प्रैक्टिस कराऊंगा। ठीक है, तो चलिए समझते हैं पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है कि शाम चार बजे मेरठ से चलकर एक ट्रेन पाँच बजे गाजियाबाद पहुंचती है, ठीक है, और दूसरी ट्रेन के बारे में बता रहा है कि चार बजे दूसरी ट्रेन कहाँ से चलती है, गाजियाबाद से, और वो कहाँ पहुंचती है, मेरठ पहुंचती है साढ़े पाँच बजे, ठीक है। तो पूछा गया है क्वेश्चन में कि दोनों ट्रेनें मध्य में कब मिलेंगी, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन पेपर में आ सकता है, आपसे पूछा जा सकता है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे चलिए समझ लेते हैं। देखिए आपको क्या करना है, पहले तो पहले तो जो क्वेश्चन दिया उसको आप एक शॉर्ट वे में लिख लीजिए कि चार से पाँच चली तो यानी कि टोटल कितना इसने टाइम लिया होगा, वन आवर, ठीक है। कहाँ से कहाँ को जा रही है, मेरठ से गाजियाबाद, ठीक है। और दूसरी ट्रेन कहाँ से है, वो चल रही है गाजियाबाद से कितने बजे, चार बजे, और मेरठ कब पहुँचती है वो, वो पहुँचती है पाँच तीस यानी साढ़े पाँच बजे मेरठ पहुँच जाती है, ठीक है। तो इसने कितना टाइम लिया, one, one hours and thirty minutes या वन पॉइंट फाइव आवर्स, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, पहले तो मैं मान लेता हूँ कि ये जो पहली वाली ट्रेन है इसका टाइम लिख लीजिए, तो ये कितना वन आवर या फिर सिक्सटी मिनट्स, और दूसरी वाली जो ट्रेन है उसका कितना टाइम है, सिक्सटी मिनट्स, डेढ़ घंटे या फिर नाइन्टी मिनट्स, ठीक है। तो अब मुझे क्या है, मुझे डिस्टेंस नहीं गिवन है, तो मैं डिस्टेंस कुछ ऐसा एक अमाउंट ले लेता हूँ जो इन दोनों से कट जाए, यानी कि इन दोनों का क्या ले लेता हूँ, एलसीएम को मैं अपनी डिस्टेंस मान लेता हूँ। तो देखिए इनके बीच की डिस्टेंस, इनका एलसीएम क्या आएगा, साठ और नब्बे का एक सौ अस्सी, तो इनके बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, एक सौ अस्सी। तो देखिए ये कितना है मिनट्स में है, और ये मैं मान लेता हूँ कि इतना किलोमीटर्स में है, ठीक है। तो वो हर मिनट में कितना किलोमीटर कवर करेगा, तो साठ से डिवाइड कर दीजिए, तो तीन किलोमीटर हर एक मिनट में कवर करेगा। वहीं पे जो नब्बे मिनट में टोटल डिस्टेंस कवर करता है वो हर एक मिनट में कितना कवर करेगा, दो किलोमीटर हर एक मिनट में कवर करेगा, ठीक है। तो इससे आपको पहले और दूसरे वाले की स्पीड जो है पता चल गई, ठीक है। अगर मैं दोनों के बीच में डिस्टेंस कहूँ तो देखिए मेरठ से मैं चाहे तो गुड़गांव जाऊँ या गुड़गांव से मेरठ, तो उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो तो फिक्स रहेगी। सॉरी यहाँ पे क्या है, गाजियाबाद है, तो ये डिस्टेंस तो फिक्स रहने वाली है। तो फ्रेंड्स देखिए इस चीज़ को कुछ इस तरह समझिए कि जब मैं एक सौ अस्सी किलोमीटर जो उनके बीच की डिस्टेंस है जब उसको मैं चलाता हूँ, तो जब दोनों ट्रेनें चलेंगी तो वो जो पहली वाली ट्रेन है ये हर एक मिनट में कितना चलती है, थ्री किलोमीटर्स, और जो दूसरी वाली ट्रेन है वो हर एक मिनट में कितना चलती है, दो किलोमीटर्स। तो देखिए इनके बीच की डिस्टेंस जो है मुझे वही कवर करनी है, क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि दोनों ट्रेनें कब मिलेंगी, तो जब इनके बीच की डिस्टेंस जो है वो खत्म हो जाएगी तभी वो दोनों ट्रेनें मिलेंगी। तो मैंने मानी क्या हुई है उन दोनों के बीच की डिस्टेंस 180, और वो हर एक मिनट में अपने बीच की डिस्टेंस को कितना कम कर लेती हैं, 5 किलोमीटर कम कर लेती हैं। तो टोटल डिस्टेंस को वो कब कम कर लेंगी, तो 5 से मैं कर दूंगा डिवाइड, तो ये कितना आ जाएगा, 5 से काट दूंगा, 5 दूनी 10, तो 18 दूनी 36, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये तो तब बात थी कि जब दोनों ट्रेनें अपोजिट डायरेक्शन में चल रही हैं। अब यही सेम क्वेश्चन होता कि वो दोनों ट्रेनें क्या करती, सेम डायरेक्शन में चल रही होती हैं और किसी और जगह पे पहुंचने वाली होती, तब पूछा जाता है कि मेरे से वो कब कवर करेंगी, कब पहुंचेंगी, कब मिलेंगी। तो उस केस में मैं क्या करता कि इन दोनों के बीच में जो भी डिस्टेंस, जो भी स्पीड आई है, जैसे यहाँ पे कितनी आई 3 और 2, तो तब मैं क्या करता, अगर ये दोनों सेम डायरेक्शन में चल रही होती तो मैं इन दोनों के बीच की जो स्पीड है उसको क्या कर देता, घटा देता, ठीक है। तो अगर ये 2 चल रही होती और ये 3, तो कितने मेरे पे आ जाता है कि 180 बटे एक बचता मेरे पास, ठीक है। यानी कि अभी जैसे 36 मिनट बाद वो दोनों ट्रेनें मिल जाएंगी, उस केस में क्या होता है कि 180 मिनट बाद ये दोनों ट्रेनें मिलेंगी आपस में, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इसी पे बेस चलिए एक आध और क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे क्या था, 4 से 5 पहली ट्रेन पहुंचती थी, दूसरी मान लीजिए अगर आपको कहा गया होता कि 4 से 6 पे पहुंचती है, ठीक है। तो इसको अब देखिए इस तरह यही क्वेश्चन होता कि बीच में कब मिलेंगी, तो कैसे कितनी शॉर्ट में अगर मैं कर सकता हूँ वो अब आप देख लीजिए। देखिए पहली ट्रेन की कितना टाइम लेती है, 1 घंटा, दूसरी ट्रेन कितना लेती है, 2 घंटे, ठीक है। तो इन दोनों का एलसीएम एक स्पीड मैंने माना कि कितनी डिस्टेंस दोनों के बीच में होगी, तो मैंने माना कि 2 किलोमीटर, ठीक है। एलसीएम लिया 2 किलोमीटर, तो पहली वाली ट्रेन पर एक घंटे में कितना कवर करेगी, मैंने टाइम से इसका डिवाइड कर दिया तो इसकी स्पीड कितनी आ गई कि 2 किलोमीटर पर आवर होगी, तभी वो इतना कवर कर पाएगी एक घंटे में। और ये 2 घंटे में 2 किलोमीटर कवर करनी यानी उसकी स्पीड कितनी रही होगी, 1 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो अब टोटल डिस्टेंस कितनी मुझे कवर करनी है उन दोनों के बीच की, 2, और टोटल स्पीड उनकी कितनी है क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है, ऐसा क्वेश्चन में गिवन होगा, तो टोटल उनके बीच की डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, दो बटे टोटल कितना है, 2 और 1 3, ठीक है। तो ये तो आ गया कि इतने घंटे बाद वो दोनों डिस्टेंस को क्या कर चुके होंगे, कवर कर लेंगे, यानी कि 2/3 घंटे बाद वो आपस में मिलेंगे। अब क्योंकि ये 2/3 आ रहा है तो इसको अगर चाहे तो मिनट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, तो 60 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, 3 दूनी 6, तो 20 गुणे 2 यानी कि 40 मिनट बाद वो दोनों आपस में मिलेंगी, ठीक है। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब देखिए अभी तक जो भी हम लोगों ने बात करी वो क्या थी कि जो भी ट्रेनें थी दोनों वो एक ही समय पर दोनों चल रही थी। अब अगर दोनों ट्रेनें जो है एक समय पर ना चलें या उनकी चलने के बीच में कुछ अंतर हो तो उस केस में इसको कैसे सॉल्व करेंगे, चलिए वो भी समझ लेते हैं। तो अब जैसे कि ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसमें देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पहली जो ट्रेन है, एक ट्रेन जो है वो क्या है, शाम 5 बजे पटना से चलकर 7 बजे वाराणसी पहुंचती है, ठीक है।
जबकि दूसरी ट्रेन कैसी है, वो छः बजे चलती है। देखिए पहली ट्रेन कैसी थी, पाँच बजे चल रही थी, जबकि दूसरी ट्रेन कैसी है, वो छः बजे चल रही है और वाराणसी से चलकर नौ बजे पटना पहुंचती है, ठीक है। तो दोनों ट्रेनें मध्य में कब मिलेंगे? अब देखिए यहाँ पर जो स्टार्टिंग पॉइंट है दोनों का कैसा है, अलग है। पहली पाँच बजे चल रही है जबकि दूसरी छः बजे चल रही है। तो कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको क्या करना है, पहले मैंने क्या बताया था कि पहले टाइम देख लीजिए, तो पाँच से सात यानी कि पहली ट्रेन को कितना टाइम लग रहा है, दो घंटे, ठीक है। जबकि दूसरी ट्रेन को देखिए कितना लग रहा है, छह से नौ यानी कि तीन घंटे दूसरी ट्रेन को लग रहा है, ठीक है। तो एलसीएम ले लीजिए तो कितना आ गया एलसीएम, छह। तो मैंने माना कि दोनों के बीच में डिस्टेंस कितनी है, सिक्स किलोमीटर की डिस्टेंस है। तो पहली वाली ट्रेन हर घंटे में कितना चल रही होगी, छह किलोमीटर अगर वो कंप्लीट करना चाहती है दो घंटे में, तो हर घंटे वो तीन किलोमीटर चल रही होगी, तीन किलोमीटर पर आवर। और दूसरी वाली ट्रेन हर घंटे कितना चल रही होगी, टू किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन को आप समझिए, देखिए पहली वाली ट्रेन कब से चल रही है, पाँच बजे से, जबकि दूसरी वाली ट्रेन कब से चल रही है, छह बजे से। तो अब आपको क्योंकि स्पीड पता है दोनों ट्रेनों की, तो अब आप क्या कीजिए कि पहली वाली ट्रेन को भी छह बजे से चलना स्टार्ट कराइए। तो पहली वाली ट्रेन को छह बजे से स्टार्ट करना चलाऊं मैं, तो उसके लिए क्या करूं कि मैं पाँच से छह में उसने कितनी, एक घंटे में कितनी डिस्टेंस कवर कर ली होगी, तीन किलोमीटर वो चल ली होगी। तो एक घंटे में तीन किलोमीटर चल रही होगी। तो अब उनके बीच में पहले डिस्टेंस कितनी थी, मैंने मानी है कि छह किलोमीटर उनके बीच में डिस्टेंस है, लेकिन क्योंकि ये वाली पाँच बजे से चली है तो छह बजे तक वो कहाँ मिड में आ गई होगी। तो छह बजे वो क्या करता है, मैं मान लेता हूँ कि छह बजे वो मिड में आ गई होगी, तो एक घंटा उसने चला होगा पाँच से छह। तो अब देखिए दोनों का टाइम कैसा हो गया, सेम हो गया। लेकिन अब क्या हो गया, उन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितनी बची है, सिर्फ तीन किलोमीटर की डिस्टेंस बची, क्योंकि जो बची हुई तीन किलोमीटर था वो तो पहले वाली ट्रेन जिसकी स्पीड कितनी है, थ्री किलोमीटर पर आवर है, उसने एक घंटे में कितना तीन किलोमीटर कवर कर दिया, तो बचा हुआ तीन किलोमीटर वो दोनों मिलके कवर करेंगे। तो अब तीन किलोमीटर कवर करनी है और दोनों की कुल डिस्टेंस कितनी है, तीन और दो पाँच, ठीक है। तो थ्री किलोमीटर वो कवर करनी है और टोटल डिस्टेंस उनकी कितनी है, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो ये वाली तीन से चल रही है और ये वाली दो से, तो टोटल डिस्टेंस कितनी, टोटल स्पीड उनकी कितनी है, फाइव किलोमीटर पर आवर। तो वो टोटल कितने टाइम में कवर कर देंगे, थ्री बाई फाइव आवर्स में। अब देखिए ये टाइम आप जोड़ेंगे कब में, छः बजे के बाद, ठीक है। छः बजे तक तो मैंने उसको देखिए चला ही लिया है, एक घंटे तो उसको मैंने कवर करा दिया है कि एक घंटे में वो तीन किलोमीटर कवर कर लेती है। तो छः बजे से मैंने माना है कि दोनों ट्रेनें छः बजे से चलना स्टार्ट करती हैं, ठीक है। तो छः बजाने के लिए मैंने क्या किया, जो भी ट्रेन पहले वाली जो ट्रेन होगी, तो इस तरह का अगर आपको कोई भी क्वेश्चन मिले, जैसे वहां पे हो चार और पाँच, तो जो चार बजे वाली जो ट्रेन है उसकी आप स्पीड निकाल लीजिए और उसको एक घंटे चलाइए। तो एक घंटे अगर उसकी स्पीड तीन है और टोटल डिस्टेंस छः कवर करनी है, तो एक घंटे में वो कितना तीन किलोमीटर चल जाएगी। तो अब नेट डिस्टेंस जो आपको कवर करानी है वो कितनी बचेगी, सिर्फ तीन किलोमीटर, ठीक है। तो तीन किलोमीटर उसको कवर करना है और अब दोनों की स्पीड क्योंकि सेम हो जाएगी, तो दोनों की स्पीड मैं काउंट करूंगा तो कितनी हो जाएगी, तीन और दो टोटल पाँच। तो अब तीन बटे पाँच घंटे, या फिर मैं इसको मिनट में कन्वर्ट कर लूँ तो कितना आ जाएगा, पाँच से काट दीजिए तो कितना आ जाएगा दो, छः दूनी बारह, बारह तीन बारह चौबीस, बारह तिया छत्तीस, ठीक है। तो छह बजे के बाद छत्तीस मिनट और लगेंगे और वो दोनों कैसी हो जाएँगी, मिल जाएँगी एक दूसरे से, ठीक है। तो मध्य में कब मिलेंगी, तो छह बजकर छत्तीस मिनट पे वो दोनों एक दूसरे से ट्रेनें मिलेंगी, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, पेपर में पूछे जाते हैं। तो आप अगर आपको एक वीडियो समझ में आया, आप इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए फ्रेंड्स अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है इस वीडियो को समझने में। अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है देन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching friends.